जय हिंद, नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने favourite education channel job bullet पर है। तो दोस्तों बता दूं कि कल जो विज्ञान और गणित का है वो परिणाम जारी हो चुका है, जिसमें एक हज़ार इक्यावन पद है वो खाली रखे गए हैं। तो विद्यार्थियों, जो लेवल टू था साइंस मैथ, उसका परिणाम अंतिम रूप से जारी हो चुका है और इस परिणाम के अंदर जो सात हज़ार चार सौ पैंतीस पदों पर छः हज़ार तीन सौ चौरासी अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। तो दोस्तों कुल मिलाकर बात यह है कि एक हज़ार पद ही खाली रख लिए गए हैं। और इस पूरे नोटिस बोर्ड में क्या दिया गया है, कितनी ये जो कट ऑफ गई है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों बता दूं आपको, जो इसमें नॉन टी एस पी क्षेत्र में है छः हज़ार तीन सौ बाईस पदों पर और पाँच हज़ार चार सौ अट्ठारह को, और टी एस पी में एक हज़ार एक सौ तेरह पदों पर नौ सौ छियासठ अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। शिक्षा विभाग अब अंतिम रूप से चयनित इन अभ्यर्थियों को जिला आवंटन करेगा। इसके बाद जिलों में काउंसिल का आयोजन होगा। और सामान्य शिक्षा है जो इसकी है वो मेरिट कितनी गई है कितनी नहीं गई है, उनकी पर चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों सामान्य कैटेगरी की जो कट ऑफ गई है वो गई है एक सौ अट्ठानवे पॉइंट अठारह और सामान्य महिला की गई है एक सौ अट्ठानवे पॉइंट अठारह और एस टी महिला की गई है एक सौ उनसठ, ई डब्ल्यू एस की गई है एक सौ सत्तासी पॉइंट उनपचास और ओ बी सी की गई है एक सौ बानवे पॉइंट सत्तर, ई डब्ल्यू एस महिला की गई है एक सौ सत्तासी और ओ बी सी महिला की गई है एक सौ बानवे पॉइंट सत्तर, एस सी की गई है एक सौ सत्तर और एम बी सी की गई है एक सौ अस्सी, एस सी की महिला की गई है एक सौ छियासठ और एम बी सी महिला की एक सौ उनसत्तर। तो दोस्तों इस प्रकार से बता दूं आपको कि इसमें जो सामान्य कैटेगरी की है वो एक सौ अट्ठानवे, मतलब पूरा दो सौ समझो आप, दो सौ का मेरिट का आंकड़ा रहा है। और जिसमें सात हज़ार चार सौ पैंतीस पदों पर होनी थी भर्ती, लेकिन छः हज़ार तीन सौ चौरासी अभ्यर्थियों का ही चयन किया गया है। इसमें एक हज़ार इक्यावन पद खाली रख लिए गए हैं। यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट दे रखा है एक हज़ार इक्यावन पद खाली रह गए हैं। मतलब विद्यार्थियों को परिणाम बोर्ड है जो एक हज़ार पद खाली रख के परिणाम के साथ ही पाँच सौ दो अभ्यर्थियों की प्रोविजनल सूची जारी की है और परिणाम है जो ये अंतिम रूप से जारी हो चुका है। अब काउंसिल के पर, काउंसलिंग की प्रक्रिया जारी होने वाली है। तो दोस्तों आगे भी ऐसी भर्तियों की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।